दोस्तों welcome to our channel RKJ Tech Info. और दोस्तों आप सभी को पता होगा, आप न्यूज़ से देखते होंगे कि 1 अप्रैल से इंडिया में 10 गवर्नमेंट बैंक मर्ज होकर सिर्फ 4 गवर्नमेंट बैंक, बड़े बड़े गवर्नमेंट बैंक निकलेंगे। तो 10 गवर्नमेंट बैंक क्या है, उस 10 गवर्नमेंट बैंक मिलने के बाद वो जो 4 बड़े बड़े बैंक निकलेंगे, अगर उस बैंक में कोई अकाउंट है तो आपका passbook का क्या होगा, आपके ATM card का क्या होगा, आपके अकाउंट में जो बैलेंस है उसका क्या होगा, और आप अगर बैंक से कोई लोन लिया है तो उस लोन का क्या होगा। तो पूरा डिटेल तरीके से बताऊंगा, मेन मेन इन्फॉर्मेशन। तो चलिए दोस्तों बिना देर के वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले जो 4 बड़े बड़े बैंक हैं, तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं, सबसे पहले Punjab National Bank के साथ Oriental Bank Of Commerce और यूनाइटेड बैंक Of India मिल जाएंगे और ये मिलके एक बैंक निकलेगा, उसका नाम होगा Punjab National Bank. और दोस्तों इस बैंक में, ये बैंक इंडिया में सेकेंड सबसे लार्जेस्ट पब्लिक सेक्टर यानी कि गवर्नमेंट बैंक निकलेगा। दोस्तों दूसरा बैंक जो है वह है Canara Bank और SyndicateBank. ये दोनों बैंक मिलके अभी जो बैंक निकलेगा उसका नाम होगा Canara Bank. और तीसरे में है यूनियन बैंक of India, उसके साथ Aandhra Bank और उसके साथ Corporation Bank. ये तीनों बैंक मिल जाएंगे। ये तीनों बैंक मिलने के बाद जो एक बैंक निकलेगा उस बैंक का नाम होगा यूनियन बैंक of India. और दोस्तों ये इंडिया में 4th largest public sector bank के नाम से जाना जाएगा। ये इंडिया में 4 नंबर सबसे बड़े गवर्नमेंट बैंक में आ जाएगा। और दोस्तों आखिरी में है Indian Bank, उसके साथ मिलेगा Allahabad Bank. ये दोनों बैंक मिलके जो बैंक निकलेगा उसके नाम होगा Indian Bank. अब दोस्तों आपका सवाल होगा कि इस बैंक अकाउंट में बैंक में मिल जाने से आपका अकाउंट पर इफेक्ट पड़ेगा। तो दोस्तों सबसे पहले बता दूं, आपके बैंक अकाउंट पर कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ेगा। आप जिस ब्रांच में जा रहे हैं उस ब्रांच में वही जैसे एम्प्लॉय थे वैसे ही रहेंगे, वैसे ही काम करता रहेगा। सिर्फ आपका जो ब्रांच का जो बोर्ड है उस बोर्ड में चेंज हो जाएगा। मान लीजिए आपका अगर Aandhra Bank में अकाउंट है, आप अगर वहाँ पर जाएंगे लॉकडाउन के बाद तो वहाँ पर देखेंगे Union Bank का बोर्ड लग जाएगा। तो दोस्तों अगर इसके डिटेल इन्फॉर्मेशन हम वेबसाइट से पा सकते हैं। तो दोस्तों सभी बड़े बड़े बैंक, जितने भी 4 बैंक का नाम बताया मैंने, उन सब ने वेबसाइट में अपना एक नोटिफिकेशन जारी किया है, उसका आप डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर नीचे नीचे सर्च आएंगे तो यहाँ पर देखेंगे, यहाँ पर एक दिखाएगा, यहाँ पर देखेंगे नीचे एक दिखाएगा, नोटिफिकेशन आएगा। तो देखिए MD message for customer, इस पर क्लिक करके आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पर पूरा लिखा होगा कि क्या क्या है, कैसे कैसे है। तो दोस्तों मैं एग्जांपल के दौर के लिए Union Bank का ले रहा हूँ। सभी बैंक का ऐसे ही आया है और सभी बैंक में सेम ही लिखा है, कुछ ज़्यादा कुछ डिफरेंस नहीं लिखा है। सिर्फ उन्होंने अपना ब्रांच का नंबर दिया है, ये सब दिया है, उनका ब्रांच में कितना टोटल इंडिया में ब्रांच है, कितने एम्प्लॉइज है, वो सब दिया है। और दोस्तों यहाँ पर देखिए Union Bank जैसे कि 4th largest public sector bank हो जाएगा इंडिया में।
दोस्तों यहाँ पर दिया गया है कि no changes to occur in your account number for customer, यानी कि आपका जो Account Number है उस नंबर में कोई भी चेंज नहीं आएगा, जैसे Account Number चलता था वैसे ही चलता रहेगा। Cash withdrawal from ATMs of any of this 3 banks will not levy any additional charges. इनमें से जो जो बैंक आपको मर्ज हुआ है, मान लीजिए एग्जांपल के तौर में आप अगर Aandhra Bank के कस्टमर है और अगर आप Union Bank के ATM में जाके कैश विड्रॉ करते हैं, डिपॉजिट करते हैं, कुछ भी करते हैं, तो आपके लिए कोई भी चार्जेस नहीं लगेगा। और दोस्तों और terms and condition, loan advance जितने भी है उन सबका कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ेगा। दोस्तों अगर आपने किसी बैंक से लोन लिया है तो उस लोन ऐसे ही चलता रहेगा जब तक उसका पीरियड है, वो ख़त्म हो जाने के बाद आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। और दोस्तों आपका passbook अभी जो चल रहा है वैसे ही चलता रहेगा, जब वो passbook ख़त्म हो जाएगा तो जो नया बैंक आया है उस बैंक से आपको नया passbook मिल जाएगा। यानी कि आपके Aandhra Bank में अकाउंट है, वहाँ पर अगर आपका passbook ख़त्म हो जाता है तो नेक्स्ट टाइम जब जाएंगे तो वहाँ पर आपको Union Bank का passbook दिया जाएगा। और दोस्तों आपका अगर ATM card है और ATM card भी चलता रहेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। आपका ATM card, credit card, debit card सब चलता रहेगा। जब उसका एक्सपायरी डेट आ जाएगा, वो एक्सपायर हो जाएगा, तब वो जो आपको नया ATM card दिया जाएगा तो वो उस नए बैंक का होगा। तो दोस्तों आपके लिए कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर दोस्तों आपको कोई भी डाउट है तो यहाँ पर helpline, toll free helpline number भी है, यहाँ पर कॉल करके आप पूछ सकते हैं। तो दोस्तों कोई प्रॉब्लम नहीं है, सब ऐसे ही चलता रहेगा अकाउंट, आपका अकाउंट भी ऐसे चलता रहेगा, आपके ऊपर कोई भी इफेक्ट नहीं आएगा। तो दोस्तों यही सब सभी बैंक ने अपना अपना नोटिफिकेशन जारी किया है। आप सभी के वेबसाइट में जाके Punjab National Bank, Syndicate Bank, सभी के वेबसाइट में जाकर आप ये नोटिफिकेशन डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं। कोई भी आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, आपका अकाउंट में बिल्कुल सेफ है। और दोस्तों यहाँ पर एक छोटी सी बात बताना चाहूँगा, जो Union Bank है उसका जो ATM card का चार्जेस है वो बढ़ा दिया गया है मर्ज होने के बाद। मर्ज होने से पहले वो 100 प्लस GST 118 rupees था, अभी मर्ज होने के बाद 125 प्लस GST यानी कि 147.5 रुपीज़ का चार्जेस लेंगे। और वैसे ही सब बैंक में सर्विस चार्जेस में कुछ थोड़ा थोड़ा चेंज होगा, लेकिन नॉर्मल कस्टमर के लिए कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ेगा, जो थोड़ी बहुत पड़ने पड़ेगा वो चलेगा ना, माइनर इफेक्ट है। दोस्तों यही था छोटे से इन्फॉर्मेशन देना चाहता था। दोस्तों अगर वीडियो को अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए ताकि उनको पता चल जाए कि बैंक मर्ज होने के बाद उनके ऊपर कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ेगा। और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, क्योंकि मैं इसे इंटरेस्टिंग वीडियो अपलोड आता रहता हूँ। तो दोस्तों फिर मिलेंगे एक नए वीडियो टॉपिक के साथ, तब तक के लिए good bye, have a good day.